हेलो फ्रेंड, इस वीडियो के माध्यम से हम विश्व की प्रमुख जनजातियों को देखेंगे और सबसे पहले तो हम जो भी प्रमुख जनजातियां हैं उनको map पे देख लेंगे और उसके बाद जो है इसको हम एक तरह से लिखित रूप में देखेंगे। और हम आपको आश्वस्त करते हैं कि इस वीडियो को पूरी तरह से देखने के बाद आपको जो भी प्रमुख जनजातियां हैं विश्व की, उसके बारे में कभी भी कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो दोस्तों, देर न करते हुए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा लें। हम आगे की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि इन जो महादेश हैं, ये जितने भी महादेश हैं, इन महादेशों में कौन-कौन सी जनजातियां कहाँ पाई जाती हैं। तो दोस्तों, अगर आप महादेश के बारे में नहीं पढ़े हैं और आप जानना चाहते हैं कि हम map पे जानें कि कौन सा महादेश कहाँ है और उनका क्रम जो है क्षेत्रफल के दृष्टि से कैसा है, तो वो जानने के लिए आप हमारे YouTube channel में जा कर के वहाँ map सीरीज में देख सकते हैं तीन जितना भी महादेश है सातों महादेशों को। और हम इस वीडियो के माध्यम से अब आगे की ओर बढ़ते हैं। हम क्रम से पढ़ते चलेंगे, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका के, फिर अफ्रीका, इस तरह से आगे की ओर बढ़ेंगे और हर एक महादेश में जो भी जनजातियां हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। तो दोस्तों, आगे की ओर बढ़ते हैं और हम चलते हैं उत्तरी अमेरिका पे। तो जब उत्तरी अमेरिका पे चलते हैं तो यहाँ हमें पांच प्रकार की जनजातियाँ देखने को मिलती है। एक एस्किमो है, रेड इंडियन है, माया है, होपी है, यांकी है। तो दोस्तों, आपको बता दें, एस्किमो का अर्थ होता है जो कि ठंडा प्रदेश, कच्चा मांस खाने वाला मनुष्य। यह जनजाति जो है कच्चा मांस खाते हैं। दूसरी बात, यह जो है ठंड प्रदेश में रहते हैं। जब इनकी बात करें एस्किमो की, तो ये अलास्का, कनाडा और ग्रीनलैंड, ये जो है ये क्षेत्र अलास्का, कनाडा और ग्रीनलैंड, ये तीनों क्षेत्रों में पाए जाने वाले जनजाति है एस्किमो। यह जो है बर्फ़ का एक तरह से गुफा बना करके रहता है, तो उसको इग्लू बोलते हैं। बर्फ़ का जो गुफा होता है इन लोगों का, उसको इग्लू बोला जाता है। तो एस्किमो के बारे में याद रखना है कि इग्लू जो है यह जो गुफा बनाता है बर्फ़ का, उसको बोलते हैं। जब रेड इंडियन की बात करते हैं तो दोस्तों आप लोगों को पता ही होगा, यह क्वेश्चन में अक्सर पूछा जाता है कि रेड इंडियन कहाँ का मूल निवासी है। यह जो है अमेरिका का मूल निवासी है। तो यह USA का जो क्षेत्र है उसमें आ जाता है रेड इंडियन और कनाडा का क्षेत्र में। अब माया की बात करते हैं तो यह माया जनजाति जो है यह मुख्य रूप से आपको ये मेक्सिको की जो खाड़ी है या मेक्सिको की खाड़ी है, इसी के आसपास के क्षेत्रों में देखने को मिलता है। मेक्सिको की खाड़ी के आसपास के क्षेत्रों में माया जनजाति पाई जाती है। और ये तीनों जो है एस्किमो, रेड इंडियन और माया, ये तीनों मुख्य रूप मुख्य है एग्जाम दृष्टि से। बाकी होपी और यांकी जो है इसको आप ध्यान में रखिएगा, जो कि USA का एक जनजाति है। यह एग्जाम के दृष्टि से उतना तो महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन इसको भी आप याद रखिएगा, होपी और यांकी। तो हम उत्तरी अमेरिका में पांच प्रकार के जनजाति को देखें। सबसे पहले एस्किमो जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, उसके बाद रेड इंडियन। इन दोनों को हम बहुत अच्छी तरह से याद रख लेंगे। एस्किमो का जो निवास होता है इग्लू में होता है। हाँ, तो पिग्मी जनजाति को जब हम देखेंगे अफ्रीका में, तो अफ्रीका में सबसे पहला हम पिग्मी जनजाति को पढ़ेंगे। यह पिग्मी जनजाति जो है कांगो बेसिन, जो कि कांगो नदी के बारे में आपको बता दें कि यह जीरो डिग्री अक्षांश रेखा, जिसको विषुवत रेखा बोलते हैं, उसको दो बार काटती है। कांगो नदी विषुवत रेखा को दो बार काटती है। तो यह जो है विषुवत रेखा को दो बार काटती है, इन्हीं के घाटी के आसपास, इन्हीं कांगो बेसिन में कौन सा जनजाति पाया जाता है? तो पिग्मी जनजाति पाया जाता है। पिग्मी के बारे में एक विशेष चीज़ ध्यान रखना है कि यह पेड़ों पे निवास करती है। पिग्मी जनजाति पेड़ों पे निवास करती है। इससे पहले हम इग्लू के बारे में बताए थे, जो कि एस्किमो जनजाति का निवास स्थान था। अब बुशमैन की जब बात करते हैं, बुशमैन जो है अफ्रीका के जो कालाहारी मरुस्थल है, अफ्रीका का कालाहारी मरुस्थल में बुशमैन पाया जाता है। यह जो है दीमक खाया खाता है। बुशमैन जो है दीमक खाता है, जो कि जैसे हम चावल का यूज करते हैं उसी तरह से बुशमैन लोग दीमक का यूज करते हैं, मतलब दिन दीमक खाने में यूज करते हैं। तो इसके बारे में, बुशमैन के बारे में दीमक याद रखना है, पिग्मी के बारे में पेड़ याद रखना है, एस्किमो के बारे में इग्लू याद रखना है। ये तीन चीज़ को आपको अच्छी तरह से याद रखना है। अब हम चलते हैं मसाई जनजाति। जब मसाई जनजाति की बात करते हैं तो यह केन्या, तंजानिया और युगांडा, यह भी विषुवत रेखीय क्षेत्र में पाए जाते हैं। जिससे पिग्मी विषुवत रेखीय क्षेत्र में कांगो बेसिन में पाया जा रहा था, उसी तरह से मसाई जनजाति भी विषुवत रेखीय क्षेत्र में पाए जाते हैं, जो कि इस एरिया में पूर्वी अफ्रीका में जब चलेंगे तो इसी क्षेत्र में पाए जाते हैं। कहाँ? केन्या, तंजानिया, युगांडा में। अब हम आगे देखते हैं तुआरेग के बारे में। तुआरेग जनजाति जो है यह सहारा मरुस्थल में पाया जाता है। ये सहारा मरुस्थल आप देख सकते हैं, यहाँ सहारा मरुस्थल में पाया जाने वाले जनजाति जो है इसको तुआरेग जनजाति बोलते हैं। यह भी एक गर्म प्रदेश का जनजाति है। इसको अगर याद रखना चाहें तो आप याद रखिएगा, तू आरे, तू आरे, तू ही मेरा सहारा है, मतलब कोई तो आपका सहारा है तो आप क्या करें, तू आरे। तो इसको ध्यान रखिएगा। और आगे की ओर हम बढ़ते हैं। map में अच्छी तरह से हम देखते चलेंगे। अगर map में अच्छी तरह से देख लिए तो एक तो हमको यहाँ क्लियर हो जाएगा कि कहाँ कौन से जनजाति पाए जाते हैं किस क्षेत्र में, उस क्षेत्र के माध्यम से हम आइडिया भी लगा सकते हैं कहाँ का होगा। और इसके बाद हम इसको सीरियली देखेंगे, तो आप ज़्यादा टेंशन ना लें, इस वीडियो को पूरी तरह से देखें, आपको सभी जो है, जो भी आपको कन्फ्यूजन है सब दूर हो जाएगा। अब देखिए तुआरेग के बाद हम चलते हैं जुलू पे। यह जुलू जनजाति जो है मुख्य रूप से दक्षिण अफ्रीका में पाया जाता है। दक्षिण अफ्रीका, इसके बारे में आप जानते होंगे, यह जो क्षेत्र है यह दक्षिण अफ्रीका, साउथ अफ्रीका है। तो इस क्षेत्र में कौन है? जुलू जनजाति है। अब हम नेक्स्ट चलते हैं कहाँ, नार्डिक और हैस्ला। जब नार्डिक की बात करते हैं तो यह नार्डिक और हैस्ला जनजाति कहाँ का जनजाति है? यूरोप का। यूरोप का दो जनजाति, एक नार्डिक, दूसरा हेस्ला। अब नार्डिक की जब बात करते हैं तो यह नार्डिक आपको स्वीडन, डेनमार्क और नॉर्वे के क्षेत्र में मिलता है। स्वीडन, डेनमार्क और नॉर्वे के क्षेत्र में जो है यह मिलता है। और एक चीज़ आप याद रखिएगा, यहाँ देखिए दोस्तों, ये स्वीडन, डेनमार्क, ये जो है ये नॉर्वे स्वीडन है। तो इस क्षेत्र में क्या कौन सा जनजाति है? नार्डिक, नार्डिक जनजाति। अब एक है हैसल जनजाति। हैसल जनजाति जो है यह ब्रिटेन की जनजाति है, इसको याद रखिएगा। हैसल जो है ब्रिटेन की जनजाति है, जबकि नार्डिक स्वीडन, डेनमार्क और नॉर्वे ये उत्तरी, जब उत्तर चलते हैं हम यूरोप का उत्तरी छोर पे, तो यूरोप के उत्तर में नार्डिक, और जब नीचे की ओर बढ़ते हैं जहाँ ब्रिटेन है, ब्रिटेन में जब देखेंगे, यहाँ देखिए आप यू यूके देख रहे हैं, ब्रिटेन का जनजाति कौन है? हैसला। अब नेक्स्ट हम बढ़ते हैं, अब एशिया में प्रवेश करते हैं। एशिया में जब जाते हैं तो एशिया में सबसे पहले तो हम देखते हैं बेद्दा जनजाति, क्या है? बद्दू जनजाति, सॉरी बद्दू जनजाति। तो यह बद्दू जनजाति जो है अरब मरुस्थल में पाया जाने वाला जनजाति। यहाँ देखिए दोस्तों आपको अरब दिख रहा है, तो यहाँ पे कौन है? बद्दू जनजाति है। अरब का क्षेत्र याद रखिएगा, बद्दू जनजाति। तो बद्दू जनजाति अरब का जनजाति है। ऐसे भी याद रखिएगा कोई भी है वो अरबों साल पुराना हो गया है, मतलब जीवाश्म है, अरबों साल पुराना है, तो वो क्या होगा? बदबू देगा, तो बदबू देगा, बदबू से बद्दू याद रखना है, अरब से अरब याद रखना है। अरब मरुस्थल में बद्दू जनजाति पाया जाता है। अब दूसरा देखते हैं खिरगिज। यह खिरगिज जनजाति जो है किर्गिस्तान और पामीर के पठार के आसपास पाया जाता है। आपको किर्गिस्तान पता ही होगा, यहाँ पे आपको किर्गिस्तान मिल जाएगा जो कि मध्य एशिया में पाया जाता है। जब मध्य एशिया की बात करें, आप हमारे मैप में सीरीज में जा कर के पढ़ सकते हैं एशिया के बारे में, वहाँ आपको पता चल जाएगा मध्य एशिया का जो देश है तो उसमें यह किर्गिस्तान है, किर्गिस्तान। और यह जो क्षेत्र है आपको उत्तर में भारत के जो ये जम्मू कश्मीर यहाँ तक है, इसके उत्तर में जब इधर जाते हैं तो इधर पामीर का पठार है। तो इस क्षेत्र को याद रखना है, किर्गिस्तान और पामीर का पठार के क्षेत्र में कौन सा जनजाति पाया जाता है? खिरगिज जनजाति। ऐसे भी आपको नॉर्मली खिरगिज किर्गिस्तान, खिरगिज किर्गिस्तान। और उसके बाद कैमसिन के बारे में पढ़ते हैं। तो कैमसिन जो है, यह कैमसिन जो है साइबेरिया इलाका है। देखिए ये रूस का जो उत्तरी इलाका है, ये उत्तर वाला इलाका, इसको साइबेरिया इलाका बोलते हैं। तो ये साइबेरिया के क्षेत्र में कौन पाया जाता है? यहाँ ठंड ज़्यादा पड़ती है, साइबेरिया के क्षेत्र में कैमसिन जनजाति पाई जाती है। अब जब कुर्दू की बात करते हैं तो कुर्द जनजाति जो है, यह कुर्द जनजाति ईरान और इराक के क्षेत्र में पाए जाते हैं। ईरान और इराक के क्षेत्र में कुर्द जनजाति है।
यहाँ आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ईरान और इराक को देखिए, ये ईरान और इराक का क्षेत्र है, इसमें कुर्द जनजाति है। यहाँ पे सऊदी अरब में हम देख रहे थे, अरब में कौन सा जनजाति था? बद्दू, बद्दू जनजाति अरब में। साइबेरिया में कैमसीन, खिर्गिज जो है किर्गिस्तान में, और कुर्द जनजाति जो है ईरान और इराक में। अब नेक्स्ट हम बढ़ते हैं, ये देखते हैं ऑस्ट्रेलिया के बारे में। तो ऑस्ट्रेलिया में यहाँ देखिए, ऑस्ट्रेलिया में ये इसको वास्तव में ओसेनिया महादेश कहा जाता है, ओसेनिया महादेश कहा जाता है। तो यहाँ देखिए दोस्तों, ये जो ओसेनिया महादेश है इसमें क्या है, न्यूजीलैंड भी है, जो कि जीलैंडिया का भाग है। आपको पता ही होगा आठवां महादेश जीलैंडिया था जो कि डूब चुका है। तो ये जीलैंडिया का जो इधर का भाग निकला है न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड तो न्यूजीलैंड का माओरी, माओरी जनजाति न्यूजीलैंड, जबकि ब्लैक फेलो जो है, ब्लैक फेलो यह ऑस्ट्रेलिया का जनजाति है। ऑस्ट्रेलिया का एक जनजाति ब्लैक फेलो, इसको याद रखना है। तो दोस्तों अब हम आगे की ओर बढ़ते हैं, अब हम सीरियली देखेंगे और आपको याद हो जाएगा कि कौन से जनजाति कहाँ है। हाँ, तो अब हम आ चुके हैं। तो इसमें आप गौर से देखें कि सबसे पहला हम देख रहे हैं उत्तरी अमेरिका के बारे में। तो उत्तरी अमेरिका के बारे में जब देखेंगे तो हमको सबसे पहला दिखता है एस्किमो जनजाति। इसके बारे में हम बताए थे, यह जो बर्फ़ का गुफा में रहता है उसको इग्लू बोलते हैं। यह अलास्का, कनाडा और ग्रीनलैंड। आप यहाँ पे जो हम बोल रहे हैं इसको आप आंख बंद करके इन जगहों को याद कीजिए, कहाँ कहाँ हम बताए थे, जो कि बर्फीला इलाका था। उत्तरी अमेरिका का जो उत्तर वाला क्षेत्र है, अलास्का था, कनाडा था और ग्रीनलैंड, उन क्षेत्रों में एस्किमो जनजाति पाई जाती थी। जब रेड इंडियन की बात करें तो रेड इंडियन अमेरिका का मूल निवासी था, जो कि USA और कनाडा के क्षेत्र में पाया जाता था। वहीं माया के बारे में हमने बताया कि माया मेक्सिको, मैक्सिमम मेक्सिको, मैक्सिमम धन चाहिए तो माया, मैक्सिमम माया चाहिए, तो यह क्या मेक्सिको और मध्य अमेरिका बोल सकते हैं इसको। फिर होपी यांकी जो है, होपी और यांकी यह जो है USA का जनजाति है। फिर हम नेक्स्ट चलते हैं दक्षिणी अमेरिका के बारे में। दक्षिणी अमेरिका में एक ही जनजाति हम पढ़े थे, बोरो या बोरा इसको बोलते हैं। तो यह अमेजन घाटी ब्राज़ील और पेरू के तट पे पाया जाता है। अमेजन घाटी ब्राज़ील और पेरू के तट पे बोरो जनजाति पाया जाता है। अब अफ्रीका की बात करते हैं तो अफ्रीका में भी हम पांच जनजाति को देखे थे। पिग्मी के बारे में बताए थे, यह पेड़ों पे निवास करती है जो कि कांगो बेसिन में पाई जाती है। उसके बाद कांगो नदी के बारे में हमने बताया है कि यह विषुवत रेखा को, जीरो डिग्री अक्षांश रेखा को या भूमध्य रेखा को दो मतलब दो बार काटती है। अब आगे देखते हैं बुशमैन के बारे में। बुशमैन के बारे में आप यहाँ याद रखिएगा दोस्तों, जैसे हम पैडमैन, बैटमैन, ये सब क्या है, एक कलाकार है ना। जैसे पैडमैन बोलते हैं, बैटमैन बोलते हैं, अलग अलग मैन है, जैसे हॉलीवुड मूवी में अक्सर देखते होंगे आप, तो ये सब कलाकार हैं। तो इससे हम याद रखेंगे बुशमैन, ब्रशमैन, ब्रशमैन भी उसी से रिलेट करके हम याद रख सकते हैं कि बुशमैन क्या है, कलाकार है, कालाहारी, कालाहारी मरुस्थल। तो बुशमैन का एक खासियत याद रखना है, यह दीमक खाता है, पिग्मी पेड़ों पर रहता है। अब देखिए मसाई के बारे में बात करते हैं, यह केन्या, तंजानिया और युगांडा के क्षेत्र में। मसाई और पिग्मी के बारे में हमने बताया था, यह जो है विषुवत रेखीय क्षेत्र में पाया जाता है। तो पिग्मी कांगो नदी बेसिन में, जबकि मसाई जो है पूर्वी अफ्रीका में केन्या, तंजानिया और युगांडा में पाया जाता है। ये यह जो रहती है बांस का घर बना करके, छोटे छोटे घर बना करके, उसको क्रोल कहते हैं। तो इन चीज़ों को याद आप रखिएगा। अब देखिए तुआरेग जनजाति जो है, यह तुआरेग सहारा मरुस्थल में पाया जाने वाला जनजाति है तुआरेग, जबकि जुलू जो है दक्षिणी अफ्रीका का जनजाति है। यहाँ लिखना हम भूल गए, तो इसको आप ध्यान में रखिएगा। जुलू दक्षिणी अमेरिका, दक्षिणी अफ्रीका, दक्षिणी अफ्रीका का क्षेत्र में रहने वाला, यहाँ जो है दक्षिणी अफ्रीका का क्षेत्र में रहने वाला जनजाति को जुलू जनजाति बोलते हैं, जबकि तुआरेग सहारा मरुस्थल। अब नेक्स्ट हम चलते हैं नार्डिक के बारे में, नार्डिक और हेस्ला के बारे में। यह जो है यूरोप का जनजाति था, यूरोप का जनजाति था नार्डिक और हेस्ला। दोस्तों आप लोग इसको क्रम से याद रखिएगा, जिस तरह से हमने बताया है उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, तो इस तरह से आप वहाँ पढ़ेंगे map में, फिर यहाँ पढ़ेंगे तो आपको पूरी तरह से याद हो जाएगा। तो देखिए नार्डिक और हेस्ला पढ़े थे दो यूरोप में, तो नार्डिक के बारे में हमने बताया था स्वीडन, डेनमार्क और नॉर्वे के क्षेत्र में, जबकि हेस्ला के बारे में नॉर्मल ब्रिटेन के बारे में बताए थे। तो इसको आप आसानी से याद रख सकते हैं। नार्डिक जो है स्वीडन, डेनमार्क और नॉर्वे, जो कि उत्तरी यूरोप, उत्तरी यूरोप। और वहीं हम जब देखते हैं हेस्ला के बारे में तो वो ब्रिटेन में पाया जाता है, यूके। तो आगे हम बढ़ते हैं और एशिया के बारे में देखते हैं। एशिया में बद्दू था, बद्दू बदबू से हम रिलेट कर रहे थे, जो कि अरब, अरबों साल पुराना, तो अरब, अरब मरुस्थल में कौन है, बद्दू जनजाति। खिरगिज जो है, खिरगिज से किर्गिस्तान याद रखेंगे, खिरगिज किर्गिस्तान, किर्गिज किर्गिस्तान। तो यह किर्गिस्तान और पामीर का पठार इलाका में जो है खिरगिज जनजाति पाई जाती है। जबकि कमसिन के बारे में बताए थे, कमसिन या कैमसिन बोलते हैं इसको। तो ये जो जनजाति है साइबेरिया इलाका में, जो कि उत्तरी रूस, उत्तरी रूस जो है उसको साइबेरिया यहाँ ठंड बहुत ज़्यादा पड़ता है, तो इसको हम क्या कहते थे कि यहाँ कमसिन कैमसिन या कमसिन जनजाति है। फिर कुर्द जनजाति का जब बात करें तो ईरान और इराक, जैसे जैसे बताए थे उसको नॉर्मली आंख बंद करके आप map को देखते चलिए, आपको यूँ याद हो जाएगा। अब देखिए नेक्स्ट हम चलते हैं ऑस्ट्रेलिया के बारे में, जो कि ओसेनिया महाद्वीप कहते हैं इसको। तो ओसेनिया में एक है ऑस्ट्रेलिया, फिर न्यूजीलैंड है। तो ऑस्ट्रेलिया जो है यहाँ पे पाया जाने वाला जनजाति को ब्लैक फेलो बोलते हैं, ब्लैक फेलो ऑस्ट्रेलिया का जनजाति, जबकि न्यूजीलैंड का माओरी, न्यूजीलैंड का ये जो है जीलैंडिया का भाग है, जो आठवां महादेश था जो कि डूब चुका है, तो उसी का भाग निकला हुआ उसको न्यूजीलैंड बोलते हैं। तो ये न्यूजीलैंड जो है माओरी जनजाति यहाँ पाई जाती है, जबकि ब्लैक फेलो ऑस्ट्रेलिया की जनजाति है। तो दोस्तों हम आशा करते हैं कि आप लोगों को यह पूरी तरह से क्लियर हो चुका होगा। आपको हम फिर से बता दें कि आप पहले map को अच्छी तरह से देख लें, उसके बाद इसको आप एक सीरियली आंख बंद करके map को ध्यान में रखते हुए इसको पढ़े यहाँ, तो उससे क्या होगा कि आपको map पे जो है पूरी तरह से क्लियर दिखेगी और आपको जगह का ऑटोमेटिक याद रहेगा कि हाँ कौन सा जनजाति किस क्षेत्र में पाया जाता था। तो बस हम यहाँ अपना वीडियो को ख़त्म करते हैं और आपको बता दें कि आप हमारे इस YouTube channel से जुड़े। यहाँ पे आपको map और डायग्राम के माध्यम से लगभग सारी चीज़ों को समझाया जाता है, जिसको आपको समझने में आसानी भी होती है। धन्यवाद।